कन्या राशी कार तत्वा द्वारा ये राशी कन्या बुद्ध इसका स्वामी है और बुद्ध की मूलत्र कौन राशी है बुद्ध कन्या राशी के अंदर उचस्त तवस्था में चला जाता है दूई सोभाव राशी है भूमी तत्व है वायू प्रविर्ति रहती है इसके अंदर नाभी स इसे नीचे का और हिप्स के ऊपर का स्थान कन्या राशी का आता है इस राशी को बताया गया है एक वर्जिन कन्या यानि कि कुवारी कन्या के रूप में इसको दर्शाया गया है जाती से ये वैश्य है दूई पाद है दो पाद पर चलने वाला यानि कि एक इंसान के साथ इस कि किया गई है कि पहुत ही सवमें चेहरा रहता है काले बाल होते हैं गोल आखे और काली आखे नार्भनी देखी गई है क्योंकि 200 भाव है लेकिन एक कुवारी कन्या के साथ इसका वंणन किया गया है बहुत ही मासूम चेहरा नजर आता है हलका सा लंबा कई बार देखा गया है इनका चेहरा और मल्टी कलर मीन्स बहुत सारे रंगो द्वारा सुसजित यह कन्याराशी है अब कन्याराशी के कार्ततु देखिए सुआमी बुद्ध होने के कारण बुद्धी बहुत प्रकर होती है बहुत तेज बुद्धी होती है हिसाब किताब मैतमेटिक्स हिसाब किताब केवल एकाउंट्स या फिर एकाउंटेंट का नहीं एक जीवन का हिसाब किताब दी बहुत अच्छा करते ही लोग अपने जीवन को बहुत सुचारू ढंग से एक सोचा समझा प्लैन बना करके पूरे जीवन जीते हैं ये लोग कोई भी कारे बिना सोचे समझे या उसकी स्ट्रेटेजी बनाई ये कभी नहीं करते हैं आज पास के लोगों की सलहा लेना इनको पसंद नहीं है इनके पास खुद ही इतना दिमाग होता है कि ये किसी दूसरे को सलहा देते समय तो बहुत अच्छा महसूस करेंगे लेकिन लेते समय महसूस नहीं करेंगे अब इसके अंदर क्योंकि सूर्या का तत्तुर भी आया तो बहुत अच्छे चार्टर एकाउंटेंट या बहुत अच्छी पोदीशन पर किसी हिसाब किताब रखने वाले महकमों में भी काम करते हैं और दूसरा जो चरण इसका है वो चंदर का तो चंदर मन सो जाता मातरकार का मन बहुत ही स्ट्रॉंग होता है कैलस होता है जिसको बोलता है बहुत सक्त मन होता है जो सोच लेते हैं वो करते हैं और तीसरा नक्षतर चित्रा स्पाइका जिसको बोलते हैं जहां से हमारी गण करके चलिकली के सोच नहीं किसी को मारने में इनको आनन्दक अन्दानद को सब्सक्राइब भूउःते हैं। आनन्देदम के स summation by Two Prime reflect visit फेटेपन करना जैसे एगर अगर फिल्म की बात करूं तो पीछे बैठ कर जो लोग डारेक्शन करते हैं वो कन्याराशी वाले लोग होते हैं दिन बली होने के कारण ये पूरा दिन बहुत मेहनत और लगन से कारे करना पसंद करते हैं एजाईर होते हैं तेज चलना इनको अच्छा लगता है जीवन के अ बहुत लबे समय तक इंतजार करना कि जीजों का इनके बसका नहीं होता है इस्तरी ततों होने के नाते कितना भी भार इनके उपर आप दे दीजे उसको सहना अच्छी तरह से जानते हैं लालन पालन करना अपने मीचे काम करने वाले लोगों का ध्यान रखना ये करने जितने भी आप बड़े आर्टिस्ट देखेंगे या आटीजन्स देखेंगे जो बहुत अच्छी तरह से मूर्तियां बनाते हैं मूर्तिकार लोगों होते हैं ये भी करने राशी का ही एक कारतक होते हैं औरतों के जो एंजॉयमेंट की प्लेस होती है जहां पर औरतें कर लेती तो ये भी चीजों का कार्ततों जो है ये करने राशी से हीToday Western Method के हिसाप से यदि मैं करने राशी को देखेंग हूं तो 24 सगत से लेकर के 23 सितंबर के बीच में जनमे हुए लोगों को करने मार राशी की संग्या दी जाती है अब करने राशी जैसा कि हमारे से वैदि पश्चिन देशों में क्योंकि सूर्य के सिधान से देखा जाता है हम लोग भी वैदिक पदिती में सूर्य राशी से एक personality analysis तरण करते हैं उन्होंने कहा कि जैसा कुवारी करन्या का सिंबल उन्होंने भी दिया इसको उन्होंने का जरूरी नहीं है कि वो इसी तरह की आस्थाओं से अपने आपको महसूस करता हुए ती या इस दिनों के बीच में जनमा हुआ जो जातक है वो अपनी जो पवितरता है वो उसी तरह से मेंटेन करें लगता है कि वो मेंटेन कर रहा है भीड़ भाड इसे पसंद नहीं होती बहुत इंटेलिजेंट आदमी होता है बहुत अकलमन व्यक्ति होता है चुप रहता है जादा तर बोलता कम है लेकिन अपनी भावनाओं को अंदर समेटे रहता है अकेला पन उसे पसंद होता है यदि वो बड़ी पार्टी में भी देखा जाएगा तो कहीं कोने में बैठ करके वो अपना मैथमेटिक्स लगा रहा होता है लोगों को अनिलाइज कर रहा होता है उसे बड़ी बड़ी पार्टी में जाना पसंद नहीं है लेकिन बड़ी पार्टी में जाकर के भी वो अपने आपको अकेला महसूस करता है चाहता है कि मैं सब के साथ मिलूँ लेकिन मिलना उसकी अंतर आत्मा के या उसकी वृती के विर्दु है ये लोग अपना जो खाली समय है वो बड़ी पार्टियों में जाकर के विताना पसंद नहीं करेंगे इनका एंजॉयमेंट इनका वर्क होता है काम होता है, इनका कारेक्षेत्र होता है क्रियाशीर व्यक्ति है, क्रियात्मक है आर्टिस्टिक नेचर है मैथमेटिक्स बहुत अच्छा जीवन का लगाते है क्योंकि बुद्ध इनका में ग्रह होता है बुद्धी का कारक है, ऐसा वो लोग भी मानते है और बुद्ध के कारण मौसम के अंदर कितने बदलावाते है यह आपने देखा ही होगा मरकुरी ऊपर चला गया या मरकुरी नीचे आ गया और यह बुद्ध की मूल तरकोंडाशी मानी गई है इसके अंदर बुद्ध उच्छस तवस्था भी हो जाता है तो मूड स्विंग यहां भी होते है कई बार अपनी बहुत ज़्यादा दिमाग तेज होने की वज़ा से जब इसको अटेंशन नहीं मिलती है तो बिमारी का भाना भी लगा देते है बिमार होते नहीं बहुत कम बिमार होते है वैसे डील डॉल के इसाब से बहुत छोटे नजर आते है को मस्कुलर बॉडी नहीं होती है वो बड़ी प्लंपी बॉडी नहीं है लेकिन शरीर घठा हुआ रहता है शरीर के अंदर एक अच्छी जान भी होती है तरह तरह के बहाने लगाकर लोगों की अटेंशन को गेन कर लेते हैं कारे क्षेतर में भी यदि इनकी क्षमता से बाहर को कारे हो तो भी अपने दिमाग से उस कारे को किसी ना किसी तरह से संपूर्ण कर लेना इनके कारतरों में दियाता है इनके चेहरे की खूबसूरती इनका नुकीला नाख और इनकी आँखें बहुत दूर से इनके चेहरे पर केवल आँखें ही चमकती नजर आएंगी बहुत सारी भाशाएं ये अपनी आँखों से ही कह देते हैं और इनका जो expression है चेहरे पर बहुत कम आता है लेकिन आखों से बोलना ये ज़्यादा पसंद करते है इनका अपना मानना है कि यदि आप मेरी आखों की भाषा को नहीं समझते तो आप मुझे भी नहीं समझ पाएंगे क्योंकि इनके अंदर में बहुत ही गहन और सीक्रेट और बहुत सी प्रतिभाएं चुपी रहती हैं जिससे ये लोगों का भला भी करना चाहते हैं भला करने में आगे भी रहते हैं लेकिन वहां भी ये देखेंगे कि कहीं मेरा फायदा तो नहीं हो रहा है मैं इनको सेलफिश नहीं बोल रहा हूँ लेकिन फिर भी एक टैक्टिकल रूप में एक बहुत ही वेवारिक और संसारिक रूप से ये अपने आपको थोड़ा ज्यादा करना चाहते हैं और जितनी इनके पास प्रतिबा होती है उससे ये अपने जीवन को समारने में अधिक समय व्यतित करते हैं अपने शरीर का छोटा होना या मस्कुरर नहीं होने का ये बहुत फायदा उठाते हैं लोगों को बोल देते हैं कि मैं बिमार हूँ या मुझे इस इस तरह की बिमारी है कई बार क्या होता है कि सोच से ये वाकई में एंग्जाइटी में आ जाता है कुछ मानसिक टनाव जो है वो इनके अंतरमन के अंदर रहता है अब इसको डिसेप्टिव परसनेलिटी या ये कहें कि अपने अंदर रखने वाली परसनेलिटी में नहीं कोँगा क्योंकि बुद्ध माना गया है कि बारा वर्ष का बच्चा है और बहुत ही तेज दिमाग का व्यक्ति है अपनी शरारत करके वापिस आकर के चुपचा बैठ जाता है जैसे मैंने कुछ किया ही नहीं लेकिन उसके पीछे किसी का मन दुखाना इनका धे नहीं रहता है शरारत केवल इनके एक मन की चंचलता पुदर शाता है जैसे आपने देखा हुआ कि छोटे बच्चे जो है वो ख्वाब बहुत देखते हैं सोपन बड़े-बड़े देखते हैं सोपनों की दुनिया में रहते हैं कुछ कहानिया ऐसी सुनना चाते हैं बच्चे जिसके अंदर सोपनों की रानी हो परी हो और वो परी कहीं स्वर्ग में चली गई हो अब ऐसा यदि को बड़ा व्यक्ति स्वपन देखता है और जब उसके स्वपन टूपते हैं तो उसकी मनस्थिती कैसी होती है थोड़ा वालेंट हो जाता है वलगर भी हो जाता है तरह तरह की भाषाओं का प्रयोग करता है मैं तो नहीं कोंगा की गाली गुलोज पर उपर आता है लेकिन बहुत जादा इरिटेट हो जाता है तरग चाता है अंदर से और इस तरपन से कई बार उसकी सेहत वाके ही खराप हो जाती है और जिस समय इसकी सेहत खराब होती है तो आप देखेंगे कि दवाईयों का पंडारा ये ले करके हमेशा चलते हैं जब भी के भी ये बाहर जाते हैं तो अपने साथ दवाईयों का एक डिबबा अवश्य ले करके जाएगे चाहे इनको को बिमारी हो या ना हो सेहत के प्रती बहुत ज़्यादा जागरूप रहते हैं और खास्तोर से अपने शरीर के प्रती क्योंकि शरीर छोटा होता है थोड़ा पतला होता है तो इनको ऐसा लगता है कि शायद मैं ठीक नहीं और अपने आईडिया से अपने दिमाग से जीवन का मैथमेटिक्स बहुत अच्छा लगा लेते हैं जीवन को बहुत कैलकुलेटिव तरीके से चलते हैं मैथोडिकल मैथाड से चलते हैं और समय के बहुत पाबंद होते हैं अगर इनोंने कहा कि मैं पांच बज कर बारा मिनेट और बारा सेकिंड पर पहुंचूंगा तो आप देखेंगे कि आदा सेकिंड भी उपर नहीं जाता है इनका, यह परफेक्ट टाइम पर पहुंचते हैं और इनको मन के अंदर इरिटेशन तब होती है जब व्यक्ति बारा सेकिंड की वजाए साड़े ग्यारा सेकिंड पर इनकी मनस्थिती देखने वाली होती है और वो कहीं साड़े बारा सेकिंड में नहीं पुर्चा तो इनके मन के अंदर उत्थल उत्थल शुर्चा जैसा यह होते हैं वैसे ही अपने आसपास के लोगों को भी पर्फेक्ट लेखना चाहते हैं करन्या राशी वाले जब शौपिंग करने जाते हैं तो बहुत छोटी छोटी वस्तूएं खरीदे और अगर कहीं सस्ती वस्तू मिल गई तो उसको कहेंगे कि ज्यादा खरीद करके अपने प करती एक ऐसा देखना कि मैं अपने जीवन को बहुत सस्ते भाव में भिता लूँ चाहे मुझे खाना पेट भर जाए चाहे खाना स्वादिष्ट हो या ना हो इस तरह की बनोवर्ती इनके मन के अंदर रहती है अब आपने देखा होगा कि बच्चा जो हना जब गल्ती करता है तो गल्ती मानता नहीं अपनी गल्तियों को चुपाने का प्रेतन करता है और ये भी तरह तरह के बहाने लगा करके अपनी गल्तियों को चुपाने का प्रेतन करते हैं बहुत हद तक काम्याब भी हो जाते हैं लेकिन इनकी अंतर आत्मा उस समय इनको कुछ ओड़ती है कि आपने अपनी गल्ती को मानना चाहिए ईश्वर के प्रती बहुत ज़्यादा इनका रुजहान रहता है उसको मानते कम है और उससे ड़ते ज़्यादा है तो रिलिजियस धार्मे की जो इनकी आस्ता हैं बहुत डीप रूटेड होती हैं बहुत अंदर तक समझते हैं रास्ता चलते हुए किसी बिखारी को पैसा नहीं बेगा इसका तात्पर ये नहीं कि ये कंजूस होते हैं अगर किसी दोस्त को आवश्रकता पड़े तो शायद अपने कपड़े भी उतार कर बेच के ये उसका कार्या सिद्ध होने में ये अपना समर्पन कर देते हैं लेकिन खुद बहुत कार्या करते हैं सुबै से शाम तक मेहनत करना जानते हैं और केवल कार्या ही इनका जीवन का धे रहता है जैसे अंग्रेजी में बोला जाता है ये लोग वरकॉनिक होते हैं यदि इनको खाली बिठा दिया जाए तो मांसिक रोग से पीडित हो जाएगी इनके लिए कार्य करना 24 घंटे बहुत अवश्चक है कई बार इंसो मेनिया यानि की नींद ना आने की बिमारी भी इनको हो जाती है तो कि सोते समय भी इनका दिमाग इनके कारेक शेतर की तरफ चलता रहता है कन्या राश्ची वाले पुरुष बहुत अच्छा रोमांस करना जाते है यदि किसी कन्या की तारीफ करेंगे तो कन्या इनके आसपास आपको घुमती में जर आएगी लेकिन बहुत कम लोगों की तारीफ ही है करते हैं इनको तारीफ सुनना ज्यादा पसंद है ज्यादा बोलना पसंद नहीं है लेकिन सुनना बहुत पसंद है यार वेरी गुड लिस्कर्स उसी तरह से ये जीवन साथी ऐसे जीवन साथी की तराश करता है कन्या राशी वाला पुरुष जो केवल इसको सुनाएगा और इसकी सुने तो बहुत कब है लेकिन दूसरे को सुनना ज्यादा पसंद करते हैं इसलिए इनका वेवाही की जीवन बहुत सुक्सेस्फूल रहता है खाने का शौक नहीं है लेकिन पेट भनने का शौक रहता है तो इस वज़ा से इनकी पतनी को बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं होती है कि वो कहीं चूजी खाने के लिए होगा बच्चे इनको पसंद है लेकिन बहुत कम संतती पसंद है घर में एक बच्चा होना चाहिए केवल ऐसा इनका धेर रहता है कन्या राशी वाली महलाएं अपने घर को समारना बहुत अच्छा गानती है दिमाग से काम करती है जैसा कि वर्जिन यानि कि कुमारी कन्या का रूप दिया गया इस राशी को उसी तरह की आस्था को मेंटेन करने के लिए यह हमेशा तत पर रहती है लेकिन बहुत मुश्किल से किसी पुरुष के संसर्ग में आती है अपना जीवन साथी चुनने के लिए बहुत ज़्यादा चूजी होती है और अपना दोस्त जो पुरुष दोस्त है उसको बनाने के लिए इनको बहुत ज़्यादा हिज की जाहाट होती है इस्त्रियों का संसर्ग बहुत आच्छा लगता है इनको किटी पार्टी में जाना और और औरतों के साथ घूमना शॉपिंग करना ये इनका का पफटी है जैसे पुरुष जो कन्या राशी वाले हो उनको कम बच्चे पसंद है लेकिन कन्या राशी वाली महलाओं को बहुत सारे बच्चे चाहिए और आसपास उनके बच्चे हो उनका मन परसंद हो जाता है कन्याराशी वाले जो बॉस हैं, बहुत ही successful बॉस होते हैं, बोलते कम हैं, डांटते नहीं हैं, गाली गलोच नहीं करते हैं, प्यार महबबत से काम लेना एक उनका धेही रहता है, क्योंकि काम के खुद मास्टर होते हैं, इसलिए उनके एंपलॉई उनसे बहुत खुश रहते और शिक्षा देना ये उनका परमकर पव्य रहता है, सिखाने में आनन दाता है, लेकिन कन्याराशी वाला एंपलॉई जो है, बहुत sensitive होता है, डांट सुनना पसंद नहीं है, अपने कारे में वो perfect होता है, लेकिन अपने कारे के बीच में interfere उसके boss का भी उसको पसंद नहीं होते हैं, बारा वर्ष के बाद उनकी सेहत अच्छी हो जाती है, उससे पहले उनको allergies वोगरा आम तोर पर होती रहें